Hello everyone, I am Priyanka और जो आज की हमारी क्लास रहेगी, इस क्लास में Chapter 13 की जो Miscellaneous Exercise है उसी को आगे हम कंटिन्यू करेंगे। इससे पिछली क्लास में Miscellaneous Exercise हमने स्टार्ट करी थी और स्टार्टिंग के पाँच क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए थे, ठीक है। तो पिछले वीडियो की लिंक जो है वो तो आपको ऊपर मिल ही जाएगी, बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहां पर सारे चैप्टर की playlist की लिंक मैंने मेंशन करी है, तो अगर कोई भी चैप्टर आप देखना चाहते हैं तो बिल्कुल आसानी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist के थ्रू देख सकते हैं, ठीक है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना है, लाइक करना नहीं भूलना है, ठीक है। तो क्लास स्टार्ट करेंगे हम यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स लिया है, पांच क्वेश्चन हमारे हो गए थे कंप्लीट। तो इस क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, इन अ हर्डल रेस। तो हर्डल रेस तो आपको पता ही है, हर्डल रेस, ठीक है। तो a player has to cross ten hurdles, एक प्लेयर है उसको कितने हर्डल क्रॉस करना है, टेन हर्डल, ठीक है। The probability that he will clear each hurdle is, अब सारे के सारे टेन के टेन हर्डल वो क्लियर कर लेगा प्लेयर, उसकी Probability दी है, ठीक है। What is the probability, अब जो पूछा जाता है, देखिए हमेशा इस चीज का ध्यान रखें, जो पूछा जाता है वहीं पर अपने को आधी से ज्यादा चीजें पता करनी होती है कि यहाँ पर हमको क्या दिया है और क्या पूछा है और क्या हम सपोज करेंगे। देखिए what is the probability, probability किसकी फाइंड करनी है, that he will knock down fewer than two hurdles. बात समझ रहे हैं कि मतलब जो प्लेयर है वो नॉक डाउन करेगा फ्यूअर देन टू हर्डल को। तो आप एक चीज ध्यान दीजिए यहाँ पर कि जो प्लेयर है उसको कितने हर्डल क्रॉस करने हैं, टेन हर्डल। कहने का मतलब क्या हो गया यहाँ पर, ट्रायल्स कितने हो गए अपने, टेन। मतलब वही बर्नौली ट्रायल्स और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन वाला क्वेश्चन है ये अपना। तो यहाँ पर अपने अपने को इस तरीके से देखना है कि ट्रायल्स कितने हो गए, टेन। टेन ट्रायल्स हैं जिसमें अपने को Probability दी है कि हर्डल क्लियर कर लेगा जो प्लेयर है वो सारे के सारे hurdle, he will clear each hurdle, सारे के सारे हर्डल क्लियर कर लेगा, उसकी Probability नहीं अगर करता है उसकी Probability दी नहीं है, लेकिन हम फाइंड कर सकते हैं। इसके बाद पूछा क्या है अपन से कि what is the probability that he will knock down, तो नॉक डाउन जो रहेगा जो अपन से पूछा है उसी को अपन सक्सेस लेंगे, और फ्यूअर देन टू हर्डल ये अपनी एक्स की वैल्यू हो जाएगी। बात समझ में आ गई। और एन अपना हो गया टेन। अब बस बचा क्या है अपना कि Probability ऑफ सक्सेस और Probability ऑफ फेलियर फाइंड करना। तो सक्सेस सबसे पहले डिफाइन कर लो आप कि सक्सेस आप ले किसको रहे हैं, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, सिर्फ यहाँ पर जो अपने से हमेशा पूछा जाता है उसमें जो भी चीज है जो पूछी गई है उसी को अपन सक्सेस लेकर चलेंगे, ठीक है। चलो तो सबसे पहले ट्रायल्स तो अपने को पता ही है कितने हैं, ट्रायल्स हो गए टेन, क्योंकि जो प्लेयर है उसको कितने हर्डल क्रॉस करने हैं, टेन हर्डल मतलब टेन ट्रायल्स। अब इसके बाद अपन ने सक्सेस किसको लिया है, जो प्लेयर है वो नॉकडाउन, लेकिन यहाँ पर इसी के बारे में पूछा जा रहा है इसलिए इसको ही हम सक्सेस लेंगे, है ना। तो यहाँ पर अपन लिखेंगे तो हर्डल अगर नॉकडाउन होता है तो उसको हम सक्सेस ले रहे हैं। अब एक्स हमारा क्या होता है, नंबर ऑफ सक्सेस। तो सक्सेस का जो नंबर है वो क्या दिया, नॉकडाउन कितना होना चाहिए, फ्यूअर देन टू हर्डल, ठीक है। तो ये वैल्यू तो अपन बाद में निकालेंगे, सबसे पहले अपने को यहाँ पर सक्सेस की Probability और फेलियर की Probability पता करनी है। तो यहाँ पर Probability ऑफ सक्सेस, सक्सेस मतलब हर्डल इज नॉकडाउन। हालांकि इतना सारा सब कुछ आपको नहीं लिखना है, लेकिन हम यहाँ पर यानी कि मैं यहाँ पर इसलिए लिख रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि किस तरीके से हम यहाँ पर क्या फाइंड करेंगे। हर्डल अगर नॉकडाउन हो जाता है तो यही हमारी सक्सेस है, ठीक है। और अगर, अगर नॉकडाउन नहीं होता है मतलब उसने क्रॉस कर लिया तो हर्डल इज क्रॉस्ड, तो ये क्या हो जाएगा इसका फेलियर। बात समझ में आ रही है भाई, सक्सेस हमने लिया है, नॉकडाउन को सक्सेस लिया है तो नॉकडाउन की Probability अपनी, और अगर क्रॉस कर लेता है तो वो अपनी फेलियर की Probability हो गई। अब यहाँ पर अपने को एक चीज की Probability दी है, किसकी दी है, the probability that he will clear each hurdle, यानी कि सारे के सारे हर्डल अगर वो क्लियर कर लेता है तो उसकी Probability दी है। तो हर्डल इज क्रॉस्ड या क्लियर जो भी लिखना, अगर कर लेता तो उसकी Probability मतलब फेलियर की Probability आपको दी है। तो हमको ये चीज पता है कि अगर Probability ऑफ सक्सेस या Probability ऑफ फेलियर में से कोई एक भी चीज हमको पता हो तो दूसरे की वैल्यू हम आराम से फाइंड कर सकते हैं। कैसे, वन में से आप फेलियर की Probability माइनस कर दो, तो one minus five upon six, तो सिक्स वन जार six, six minus five one upon six. Clear हो गई बात। तो यहाँ पर मेन काम यही था आपका, क्योंकि सक्सेस हमारा हर्डल इज नॉकडाउन है और नॉकडाउन की Probability अपने को नहीं दी है, नहीं सक्सेस की नहीं दी है, फेलियर की Probability दी है जो भी दी है, ठीक, क्लियर। बस आगे का काम अब आपको पता ही है क्या करना है, क्योंकि यहाँ पर हमारा क्या लग रहा है, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, क्योंकि ये जो ट्रायल्स हैं ये बर्नौली ट्रायल्स हैं। तो चलिए करते हैं। तो probability of x equal to x के लिए जो अपना फॉर्मूला होता है वो होता है N C X small P की डिग्री एक्स स्मॉल क्यू की डिग्री एन माइनस एक्स, ठीक है। अब इसके बाद हमसे पूछा क्या है, फ्यूअर देन टू हर्डल, मतलब अपनी एक्स की जो वैल्यू है वो क्या है, फ्यूअर देन टू हर्डल, यानी टू से कम, राइट। तो फ्यूअर देन टू हर्डल, बात समझ में आ रही है। अब यहां पर एक्स की वैल्यू आप कैसे फाइंड करेंगे, आपको ये चीज पता है कि टोटल हर्डल कितने हैं, टेन, ठीक है, टेन हर्डल है, तो टू हर्डल से कम, तो यहाँ पर क्या क्या वैल्यू हो सकती है आपकी एक्स की। तो हमको ये चीज़ पता है कि अगर टेन हर्डल को हम क्रॉस कर रहे हैं तो हो सकता है कि एक भी हर्डल हमारा क्रॉस ना हो, और ये भी हो सकता है कि एक हर्डल क्रॉस हो जाए, ये भी हो सकता है दो के दो क्रॉस हो जाए, हो सकता है टेन के टेन क्रॉस हो जाए। लेकिन यहाँ पर अपने को क्या बोला है, टू से कम, तो यहाँ पर आपकी एक्स की जो वैल्यू है वो एक तो जीरो हो जाएगी, ठीक है, और एक हो जाएगी आपकी वन। बात क्लियर हो गई। बस अब यहाँ पर ये तो आपको करते आता ही है, तो चलो सॉल्व कर लेते हैं। एन कितना है अपना, ten C zero, small P यानी कि वन अपॉन सिक्स की डिग्री यहाँ पर ज़ीरो, ठीक, और इसके बाद फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री टेन माइनस ज़ीरो, ये टेन आ गया। क्लियर, बीच में प्लस लगा दो। इसके बाद एक्स इक्वल टू यहाँ पर क्या है, वन है, तो ये हो जाएगा ten C one, one upon six की डिग्री वन, और यहाँ पर फाइव अपॉन सिक्स की degree ten minus one nine. इसको आगे सॉल्व करेंगे तो मैं यहाँ पर सॉल्व कर देती हूँ इसको। तो आप देखें अपने को ये चीज़ बहुत अच्छे तरीके से पता है कि एन सी एन और एन सी ज़ीरो ये वन होता है। देखो ये भी वन हो गया आपका, ये भी वन हो गया क्योंकि इसकी डिग्री ज़ीरो है। बचा क्या फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री टेन। यहाँ पर आते हैं तो टेन सी वन ये टेन हो जाएगा, अपॉन में सिक्स है और फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री नाइन है। तो एक काम करते हैं, इन दोनों टर्म्स में से फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री कितना कॉमन ले, यहाँ टेन है या नाइन है, तो फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री नाइन कॉमन आ जाएगा। तो probability of x is less than two, तो दोनों में से अपन ने फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री नाइन कॉमन ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचा, सिर्फ फाइव अपॉन सिक्स, क्योंकि ये भी वन ये भी वन, यहाँ बचा फाइव अपॉन सिक्स, ठीक, बीच में प्लस। अब यहाँ की बात करते हैं तो टेन सी वन तो टेन हो गया, ये हो गया टेन अपॉन सिक्स, ठीक, और यहाँ तो फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री नाइन तो बाहर कॉमन ले लिया। अब इसको सॉल्व कर लो तो ये क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन सिक्स की डिग्री नाइन और ये हो जाएगा आपका फिफ्टीन अपॉन सिक्स, क्योंकि बेस सेम है, ठीक है। अब आप चाहो तो इसको आप थ्री से कैंसिल कर लो, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, थ्री टू ज़ार सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा अपना, देखो यहाँ पर फाइव की डिग्री नाइन है और एक और फाइव है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा फाइव की degree ten, nine plus one ten upon six की डिग्री नाइन तो है ही पहले से, और ऑलरेडी डिनोमिनेटर में टू बचा हुआ है, तो लीजिए ये आ गया आपका आंसर, ठीक है। फाइव की degree ten upon two into six की डिग्री नाइन। क्लियर, समझ में आ गई बात। तो यहाँ पर मेन काम अपना क्या था, अपने को ये बोला गया था कि एक हर्डल रेस है जिसमें एक प्लेयर को कितने हर्डल क्रॉस करने हैं, टेन हर्डल क्रॉस करने हैं। अब सारे के सारे हर्डल अगर वो क्रॉस कर लेता है तो उसकी Probability दी है फाइव अपॉन सिक्स, यानी सारे के सारे हर्डल क्रॉस करने की Probability. पूछा था अपन से कि वो नॉकडाउन कर देगा फ्यूअर देन टू हर्डल, इसकी Probability. तो जो पूछा है उसी को अपन ने सक्सेस लिया, नॉकडाउन कर देगा तो हर्डल इज नॉकडाउन, ये हो गई सक्सेस की Probability. अगर हर्डल क्रॉस हो जाते हैं मतलब ऑब्वियसली वो फेलियर की Probability है। अब फेलियर की Probability अपने को दी थी, इसी से अपन ने सक्सेस की Probability निकाली और ये फॉर्मूले में वैल्यू रख के अपन ने अपना काम बना लिया। यहाँ पर बोला था फ्यूअर देन टू, टू से कम, तो ऑब्वियसली कि हो सकता है कि एक भी हर्डल क्रॉस ना हो, हो सकता है एक भी हर्डल क्रॉस हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा टेन हर्डल क्रॉस हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि टू से छोटी वैल्यू तो टू से छोटी वैल्यू जीरो हो सकती है और वन हो सकती है।
तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया कंप्लीट। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. So question number seven में क्या बोला जा रहा है, a die is thrown again and again until three sixes are obtained. तो पहली लाइन का यहाँ पर ये मतलब है कि एक डाई को हम बार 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 थ्रो कर रहे हैं, लेकिन कब तक थ्रो कर रहे हैं, जब तक कि हमको तीन सिक्स नहीं मिल जाते। बात समझ में आ रही है? जैसे ही हमको तीन सिक्स मिल जाएंगे वहां पर डाई को थ्रो करना हम बंद कर देंगे। देखिए तो पहली लाइन I hope आपको समझ में आ गई होगी और अच्छे से समझेंगे। अभी आगे पूछा क्या जा रहा है, find the probability of obtaining the third six in the sixth throw of the die. अब यहाँ पर हमको Probability फाइंड करनी है किसकी, कि obtaining the third six in the sixth throw of the die, यानी कि हम जो डाई को बार बार थ्रो कर रहे हैं तो बार बार तो हम थ्रो कर रहे हैं, लेकिन ये बोल रहे हैं कि जो थर्ड सिक्स है ना वो सिक्स्थ थ्रो पे आना चाहिए, इसकी Probability बताइए। देखिए समझ में आया तो अच्छी बात है, नहीं तो एक बार और मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर देती हूँ। हमको बोला जा रहा है हम एक डाई को थ्रो कर रहे हैं, एक बार थ्रो करा, दूसरी बार थ्रो करा, तीसरी बार थ्रो करा, चौथी बार थ्रो करा, पांचवी बार थ्रो करा, छठी बार थ्रो करा, और इसी तरीके से बार बार थ्रो कर रहे हैं, लेकिन कब तक, जब तक हमको तीन सिक्स नहीं मिल जाते। कितने? तीन सिक्स नहीं मिल जाते। जैसे मान लो हमने एक बार थ्रो करा, हमको वन से लेके फाइव तक का कोई भी नंबर मिल गया मगर सिक्स नहीं मिला, इसलिए हम इसको फिर से थ्रो करेंगे, नहीं मिला, फिर भी वन से लेके फाइव तक कोई भी नंबर मिल गया, फिर से थ्रो किया, मान लो यहाँ पर हमको एक सिक्स मिल गया, तो ये पहला सिक्स आया है, लेकिन हमको कितने सिक्स चाहिए, थ्री सिक्सेस। फिर से थ्रो करा, नहीं आया, वन से लेके फाइव तक फिर से थ्रो करा, तो मान लो यहाँ पर सिक्स आ गया, तो अब यहाँ पर अभी हमारे दो ही सिक्स आए, लेकिन हमको कितने सिक्स चाहिए, तीन सिक्स चाहिए। हमने फिर से थ्रो करा, वन से लेके फाइव तक कोई भी नंबर आ गया, और फिर से अगर थ्रो करा तो यहाँ पर हमको सिक्स मिल गया। तो यहाँ पर कितने सिक्स मिले, वन टू थ्री और तीन ही सिक्स चाहिए। जैसे ही हमको तीन सिक्स मिल जाते हैं हम वहीं पर रुक जाते हैं, ठीक है, हमको तीन सिक्स चाहिए। बात क्लियर हो गई? तो ये बोला जा रहा है जैसे ही तीन सिक्स मिलेंगे हम वहीं पर डाई को थ्रो करना बंद कर देंगे, लेकिन यहां पर हमको दिया नहीं है कि कितने टाइम हम थ्रो करें, मतलब कि हमारे पास ट्रायल्स यहां पर नहीं है। ठीक है, कोई बात नहीं। आगे की लाइन में क्या बोला जा रहा है कि फाइंड the Probability, जो फाइंड करना है वो क्या है, of the obtaining, sorry of obtaining the third six in the sixth throw. अब ये तो हमने पहली लाइन को समझा, दूसरी लाइन में हमको पूछा जा रहा है कि Probability आप फाइंड करिए कि सिक्स्थ थ्रो, सिक्स्थ थ्रो क्या होगा, पहला थ्रो, दूसरा थ्रो, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा। ये जो छठवीं बार हम थ्रो करेंगे, सिक्स्थ टाइम जब हम डाई को थ्रो करेंगे तो ये बोल रहा है इस सिक्स्थ थ्रो पे हमको तीसरा वाला सिक्स मिल रहा है।
बात समझ में आई है? इसकी Probability फाइंड करना, कहने का क्या मतलब हुआ कि स्टार्टिंग के जो पाँच थ्रो हैं इनमें हमको कहीं ना कहीं दो सिक्स मिल चुके हैं। बात समझ में आ रही है? तीन सिक्स चाहिए हमको, तो यहाँ पर ऑब्वियसली सीधी सी बात है यार कि सिक्स्थ थ्रो पे हमको अगर सिक्स मिल रहा है तीसरा वाला, तो तीसरा वाला सिक्स है मतलब पहले के दो सिक्स ऑलरेडी आ चुके हैं, ठीक है। थर्ड सिक्स, तीन सिक्स चाहिए, वन टू थ्री, और ये जो तीसरा वाला सिक्स है ये सिक्स्थ थ्रो पे आ रहा है, इसकी Probability बतानी है, लेकिन इससे पहले ऑलरेडी दो सिक्स आ चुके हैं। बात समझ में आ गई? तो इसकी Probability हमको बतानी है। बात क्लियर हो गई, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर हमारी सक्सेस क्या रहेगी, अगर हमको सिक्स मिल जाता है तो ये हमारी सक्सेस है, और सिक्स नहीं मिलता है, वन से लेके फाइव तक कोई भी नंबर मिलता है तो वो हमारा है फेलियर, ठीक है। चलो करते हैं इसको। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर सक्सेस क्या है आपकी, सक्सेस है गेटिंग सिक्स, ठीक है, सिक्स मिल जाता है वही हमारी सक्सेस है। तो Probability ऑफ सक्सेस क्या हो जाएगा, या फिर इस तरीके से लिख लीजिए Probability ऑफ गेटिंग सिक्स। तो हमको ये चीज़ पता है कि भाई हम डाई को थ्रो करते हैं तो उसमें छह ही नंबर होते हैं, छह नंबर है one two three four five six, इनमें से सिक्स के आने की Probability, तो भाई वन से लेकर सिक्स तक के नंबर में सिक्स तो एक ही होता है, तो favourable outcome over total possible outcome. अब Probability ऑफ फेलियर यानी कि नॉट गेटिंग सिक्स, तो आप चाहो तो वन में से सक्सेस की Probability माइनस कर दो, और सीधा सीधा भी तरीका आपको पता है कि वन से लेकर सिक्स तक के नंबर में सिक्स के अलावा जो भी नंबर हैं वो इसके फेवर में आएँगे, तो फाइव अपॉन सिक्स इसकी आ जाएगी Probability. अब यहाँ पर अगर हम एन की बात करें तो सीधा सीधा हमारे पास नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं ये पता नहीं है हमको, लेकिन जो हमको फाइंड करना है, जो हमारी रिक्वायर्ड Probability उसमें क्या बोला गया है, देखो probability of x equal to x के लिए अपना फॉर्मूला क्या होता है, एन सी एक्स, पी की डिग्री एक्स, क्यू की डिग्री एन माइनस एक्स, ये अपना होता है फॉर्मूला। हमको Probability फाइंड करनी है किसकी, probability of obtaining the third six in the sixth throw of the die, ये Probability फाइंड करनी है। लेकिन आपको ये चीज पता है कि यहाँ पर हम डाई को कितनी बार थ्रो कर रहे हैं, बार बार थ्रो कर रहे हैं, कब तक, जब तक तीन सिक्स नहीं मिल जाते। तो इसके अंदर जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था one two three four five six, इस पर सिक्स मिलने की Probability हमको बताना है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये स्टार्टिंग के जो पाँच थ्रो हैं हमारे, ये पाँच थ्रो हैं, इनमें इसके पहले के जो दो सिक्स हैं आपके ये आ चुके हैं, ठीक है, समझ में आ रही है बात। तो यहाँ पर सबसे पहले ऑब्वियसली दो सिक्स आएँगे तभी तो तीसरा सिक्स आएगा ना, तो दिस यानी दो सिक्स एंड तीसरा सिक्स, क्लियर। सो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अपना, ऑब्टेनिंग टू सिक्सेस, ठीक है, two sixes in the first five throw and, बात समझ में आ रही है भाई, स्टार्टिंग के पाँच थ्रो में हमारे दो सिक्स आए हैं एंड, एंड जो लास्ट वाला थ्रो है अपना उसमें भी सिक्स आ रहा है ना, and a six in the sixth throw. बात समझ में आ गई, ठीक है। तो यहाँ पर हमको ये बोला जा रहा है कि obtaining the third six in the sixth throw of the die, लेकिन सीधी सी बात है कि सिक्स आपका तीसरा वाला जो सिक्स है वो तभी आएगा जब इसके पहले ऑलरेडी दो सिक्स आ चुके होंगे, तो दो सिक्स एंड ये तीसरा सिक्स, ठीक है, लेकिन ये दो सिक्स इन पाँच थ्रो में से आएगा। तो चलिए यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर अगर देखें तो पाँच में से दो, तो यहाँ पर आपका एन कितना हो गया, देखो इस कंडीशन के लिए एन हो गया आपका फाइव, ठीक है, और जो x इक्वल टू एक्स होता है वो कितना है आपका यहाँ पर टू, दो सिक्स है ना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, या फिर अपन क्या करते हैं, हम्म, इसको लिखा रहने देते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा और अपन क्या करते हैं कि इस कंडीशन के लिए अगर आप देखें, या फिर इसको अलग कर लेते हैं, probability, probability this and this and मतलब इंटरसेक्शन है ना, तो probability of obtaining two sixes in the first five throw, और एंड का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन मतलब मल्टीप्लाई, तो multiply probability of a six in the sixth throw. बात समझ में आ गई, क्लियर। अब इसके आगे का मैं यहाँ पर सॉल्व कर रही हूँ। तो इस कंडीशन के लिए आप देखें पाँच थ्रो हैं, मतलब अपने नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, पाँच, और टू सिक्सेस यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी है, टू, ठीक है। या फिर यहाँ पर ही मैं लिख देती हूँ कि इसके लिए देखा जाए तो एन कितना है आपका फाइव, और जो आपका x इक्वल टू एक्स होता है उसकी वैल्यू कितनी है, टू, ठीक है। Probability of success, probability of failure यहाँ पर आपके पास ही है। तो इसके आगे का देखिए मैं यहाँ पर सॉल्व कर रही हूँ, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये जो पूरा है ना, मैं इसको लिख रही हूँ रिक्वायर्ड Probability, इक्वल टू, यहाँ पर देखें एन कितना है आपका फाइव सी टू, एक्स की वैल्यू टू है, फिर पी की डिग्री एक्स, तो पी कितना है आपका one upon six, one upon six की डिग्री एक्स, एक्स कितना है टू, फिर क्यू की डिग्री यानी कि फाइव अपॉन सिक्स की degree five minus two three. अब ये बीच में मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई लगा दिया। और six in the six throw, तो जो छठवां थ्रो रहेगा उसमें हम जब डाई को थ्रो करेंगे तो उस पर सिक्स आने की Probability क्या रहेगी, वन अपॉन सिक्स ऑब्वियसली कि डाई को थ्रो कर रहे हैं तो उसमें से एक ही छः है, ठीक है, तो इसकी Probability क्या हो जाएगी, इसकी Probability ये हो जाएगी वन अपॉन सिक्स। बस इसको सॉल्व कर लेना, दैट्स इट। तो फाइव सी टू को सॉल्व करेंगे तो फैक्टोरियल फाइव को लिख सकते हैं five into four into three into factorial two और five minus two factorial three, three को लिख सकते हैं three into two into one और फैक्टोरियल टू, तो टू वन ज़ार टू, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये three to jar six, three to jar six, two to jar four, five to jar ten. तो देखो देखो फाइव सी टू को अपन ने सॉल्व किया तो यहाँ आ गया टेन, ठीक है, वन का स्क्वायर अपना आ गया वन, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ार वन ट्वेंटी फाइव अपॉन, और ये क्या है सिक्स का स्क्वायर इंटू सिक्स का क्यूब इंटू और एक और सिक्स है ये। अब इन जब इन सबको जब आप सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा देखो टू फाइव ज़ार टेन, टू थ्री ज़ार सिक्स, और इसको सॉल्व कर लेंगे तो one twenty five into five six twenty five upon इन सभी का मल्टीप्लाई जब आप करेंगे तो आपको मिलेगा two double three two eight और ये आ जाएगा आपका आंसर, ठीक, क्लियर। इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया है कंप्लीट। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमको क्या बोला जा रहा था कि बार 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 हम डाई को थ्रो कर रहे हैं, ठीक है, कब तक, जब तक हमको तीन सिक्स नहीं मिल जाते। हमसे Probability पूछी थी कि जो हमारा थर्ड सिक्स रहेगा वो सिक्स्थ थ्रो पे मिलेगा, तो ऑब्वियसली तीसरा सिक्स छठवें थ्रो पे मिल रहा है, मतलब उससे पहले के पांच थ्रो में हमको दो सिक्स मिल चुके हैं, ठीक है। तो वही Probability फाइंड करनी थी, लेकिन इसके लिए जरूरी इस ये बात है कि स्टार्टिंग के पांच थ्रो में जो दो सिक्स आए उसकी Probability एंड जो सिक्स्थ थ्रो है उसमें हमारा जो एक सिक्स आया है वो, तो ये दोनों ही चीजें यहाँ पर आएंगी, ठीक है। इस तरीके से आगे का तो आपको पता ही है कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो पांच थ्रो हैं, यानी एन अपना फाइव था, टू सिक्स के लिए Probability फाइंड करनी थी तो एक्स की वैल्यू टू हो गई। यहाँ पर एक सिक्स आने की Probability ऑब्वियसली वन अपॉन सिक्स, ठीक, क्लियर। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, देखते हैं। देखो बोला जा रहा है कि if a leap year is selected at random, देखो लीप ईयर क्या होती है आपको पता है कि जनरली ईयर में 365 डेज होते हैं, लेकिन चार साल में एक बार आता है अपना लीप ईयर जब फरवरी में 28 की जगह 29 डेज हो जाते हैं, ठीक है। तो लीप ईयर में कितने नंबर ऑफ डेज होते हैं, तो लीप ईयर की बात हो रही है कि अगर रैंडमली बहुत सारे ईयर्स हैं उनमें से रैंडमली हम एक लीप ईयर सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लीप ईयर में नंबर ऑफ डेज कितने होते हैं, number of days in a leap year 366 days, ठीक है। तो आगे हमको बोला जा रहा है what is the chance that it will contain 53 Tuesday. अब यहाँ पर हमको ये बोला जा रहा है कि ये जो लीप ईयर है इसमें 53 ट्यूसडे होंगे, इसका चांस क्या है। तो चांस मतलब ऑब्वियसली Probability क्या है कि ये जो लीप ईयर रहेगा इसमें 53 ट्यूसडे ही होंगे। देखो सबसे सिंपल तरीका इसका ये है कि सबसे पहली चीज तो ये है कि हमको ये चीज पता है कि भाई एक अगर पूरे वीक की बात करें हम तो हर एक वीक में एक ट्यूसडे तो रहेगा ही रहेगा। कहने का मतलब ये है कि अगर हम इसको वीक में डिवाइड कर लें किसी भी तरीके से तो हमको ये पता चल जाएगा, मतलब हम फाइंड कर लेंगे कि कितने वीक होंगे। तो भाई एक वीक में सेवन डेज होते हैं, सेवन से आप इसको डिवाइड कर दीजिए, तो सेवन से 366 में आप डिवाइड करेंगे तो सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, ये वन बचा, ये सिक्स आ गया, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, ये टू बचा, मतलब दो दिन एक्स्ट्रा बच रहे हैं। फिफ्टी टू वीक जो है वो तो आ गए। अब ऑब्वियसली फिफ्टी टू वीक है तो हर वीक में ट्यूसडे तो आएगा ही, मतलब फिफ्टी टू ट्यूसडे तो हो गए फिक्स। तो देखो यहाँ पर अपन लिखेंगे कि थ्री सिक्सटी सिक्स इक्वल टू हो जाएगा अपना सेवन इंटू फिफ्टी टू और प्लस टू डेज अपने पास आ रहे हैं एक्स्ट्रा। कहने का मतलब ये हुआ कि फिफ्टी टू ट्यूसडे तो हैं ही, बट, बट ये जो दो दिन हैं इसमें से एक ट्यूसडे होगा, उसकी Probability क्या है। देखो फिफ्टी टू तो फिक्स हो गया कि हाँ फिफ्टी टू तो हैं, बट ये जो दो दिन हैं इन दो दिन में अपने को ट्यूसडे ही मिलेगा, उसकी Probability क्या है। तो देखो ये जो दो दिन हैं इनको अपन डिवाइड करें कि टू डेज जो हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं। भाई दो दिन का अगर पेयर लेके चलें तो ये दो दिन तो कुछ भी हो सकते हैं। हो सकता है कि ये जो दो दिन हैं ये आपका संडे एंड मंडे हो जाए, हो सकता है मंडे ट्यूसडे हो जाए, ठीक है, या फिर ट्यूसडे वेनसडे हो जाए, या फिर वेनसडे थर्सडे, ठीक है, या फिर थर्सडे फ्राइडे, या फिर फ्राइडे सैटरडे, और या फिर हो सकता है कि ये रहे सैटरडे संडे। और संडे के बाद संडे मंडे तो अपन ने लिखा ही हुआ है। तो ये जो दो दिन है ना, इन्हीं की अपन बात कर रहे हैं कि फिफ्टी टू वीक है, मतलब फिफ्टी टू ट्यूसडे तो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन बोला है फिफ्टी थ्री, अ, ट्यूसडे होने का चांस क्या है, यानी Probability ऑफ फिफ्टी थ्री ट्यूसडे। तो भाई ये जो दो दिन है ये अपने क्या क्या हो सकते हैं, अपन ने यहाँ पर लिख लिया। अब ये जो दो दिन है ना, इन्हीं की Probability फाइंड करनी है कि इनके लिए ट्यूसडे के फेवरेबल आउटकम। तो आप देखें ये जो दो आउटकम दिख रहे हैं, ये आपके इनमें आपका ट्यूसडे आ सकता है, बट ये जो दो दिन है ये क्या क्या हो सकते हैं, Sunday Monday, Monday Tuesday, Tuesday Wednesday, Wednesday Thursday, Thursday Friday, Friday Saturday, Saturday Sunday. यानी टोटल कितने हैं ये, 1 2 3 4 5 6 7। यानी ये जो दो दिन हैं ये, ये सात पेयर में हो सकते हैं, लेकिन इनमें से फेवरेबल आउटकम है ये दोनों, क्योंकि मंडे ट्यूसडे में भी ट्यूसडे आ रहा है और ट्यूसडे वेनसडे में भी ट्यूसडे आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर Probability ऑफ 53 ट्यूसडे ये क्या हो जाएगी, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम आपके 2 हैं over total possible outcome 1 2 3 4 5 6 7। तो ये रहेगी Probability 53 ट्यूसडे होने की। तो हालाँकि 52 तो फिक्स अपने को मिल ही गए थे, लेकिन बाकी जो दो दिन बचे हुए हैं उनमें एक और अपने को ट्यूसडे मिल पाएगा, उसकी जो Probability है ये रहेगी two upon seven, that's it, ठीक है, क्लियर। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 8 हो गया आपका कंप्लीट। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9। ये क्वेश्चन तो बहुत ही आसान है, इसमें ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा करना ही नहीं है, सीधी सीधी चीज़ें दी हुई हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन है। चलिए करते हैं। An experiment succeeds twice as often as it's fails, as often as it's fails, यानी कि सक्सेस की Probability फेलियर की Probability का ट्वाइस है, ये हमको गिवन है। ओके, तो देखिए, तो हमको ये चीज़ बहुत अच्छे तरीके से पता है कि Probability ऑफ सक्सेस को हम स्मॉल पी से शो करते हैं और Probability ऑफ फेलियर को हम स्मॉल क्यू से शो करते हैं। गिवन क्या है हमको कि जो एक्सपेरिमेंट है उसमें जो सक्सेस है twice as often as its fails, यानी success is equal to twice of failure, equation number 1। और इसके बारे में हमको नहीं दिया है। आगे हमसे सीधा सीधा Probability पूछी है कि find the probability that in the next 6 trials, मतलब नंबर ऑफ ट्रायल भी सीधे सीधे दिए हुए हैं कि 6 ट्रायल हैं, there will be at least 4 success, at least 4, ये एक्स की वैल्यू है। और सक्सेस मतलब सक्सेस, फेलियर मतलब फेलियर, यहाँ पर मतलब कुछ अलग से नहीं है कि सक्सेस आपको कुछ सपोज करना है या फेलियर कुछ सपोज करना है। सक्सेस को सक्सेस बोला है, फेलियर को फेलियर बोला है, ठीक है। तो लेकिन अब कुछ भी फाइंड करने के पहले अपने को पी और क्यू की वैल्यू तो फाइंड करनी होगी। ट्रायल्स तो अपने 6 हैं ही क्लियर क्लियर। तो आपको एक इक्वेशन तो मिल गई पी और क्यू से रिलेटेड। हमको एक और चीज पता है कि सक्सेस की Probability प्लस फेलियर की Probability इक्वल टू 1 होता है। भाई दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट है, सक्सेस और फेलियर दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, ठीक है। तो दो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट की Probability का सम 1 होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सक्सेस की Probability प्लस फेलियर की Probability इक्वल टू क्या हो गया, 1। ये हो गई इक्वेशन नंबर 2। इन दोनों को सॉल्व करके पी और क्यू की वैल्यू निकाल लीजिए। पी की वैल्यू डायरेक्ट यहाँ रख दीजिए, तो टू क्यू plus Q equal to one, तो three Q equal to one, तो Q equal to one by three. P हो जाएगा one minus Q, one minus one upon three, तो थ्री वन ज़ार three, three minus one, two upon three. Clear? Trials अपने कितने हैं? एन सिक्स है, अपने को दिया हुआ है ना सिक्स ट्रायल्स। बस अब Probability फाइंड करना है, कर लेते हैं। तो Probability of at least four success मतलब क्या हुआ? Probability of at least four success, कम से कम फोर और फोर से ऑब्वियसली ज़्यादा हो सकता है। तो भाई ट्रायल कितने हैं? छः ट्रायल हैं, तो चार से ज़्यादा कितना सक्सेस आ सकती है? पाँच आ सकती है, छः आ सकती है, यानी फाइव सक्सेस मिल सकती है और सिक्स मिल सकती है, सिक्स से ज़्यादा क्यों नहीं? क्योंकि ट्रायल ही छः हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? Probability of X is to four equal to probability of X equal to four, five, six. ठीक, समझ में आ रही ना बात? भाई ट्रायल, ट्रायल अपने छः हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने को कितनी सक्सेस मिल सकती है? फाइव और सिक्स, सिक्स से ज़्यादा मिल नहीं सकती क्योंकि ट्रायल ही अपने छः हैं। बस अब इसके आगे तो आपको आता ही है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो यहाँ पर फॉर्मूला अपना कौन सा लगेगा? वही वाला, एन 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 सिक्स है, N C X small P two upon three की डिग्री एक्स, एक्स कितना है? फोर, और स्मॉल क्यू, क्यू कितना है? वन अपॉन थ्री की degree N minus X six minus four two. ठीक, अब यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे तो N C X small P की डिग्री एक्स स्मॉल क्यू की degree N minus X six minus five one plus, अब यहाँ पर N C X two upon three की डिग्री सिक्स और वन अपॉन थ्री की डिग्री सिक्स माइनस सिक्स जीरो। बस इसको सॉल्व कर लेना है, काम बन जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो सभी जगह से two upon three, two upon three, two upon three की डिग्री सबसे कम वाली फोर है, कॉमन ले लीजिए।
अब बचा के अंदर वो लिखते हैं, तो देखो सिक्स सी फोर को सॉल्व कर लो तो फैक्टोरियल सिक्स को लिख सकते हैं six into five into factorial four upon factorial four, और सिक्स माइनस फोर आएगा टू वन ज़ार टू, तो देखिए फोर से four cancel, six two three ज़ार सिक्स, टू थ्री ज़ार सिक्स, हाँ फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन इंटू, ये तो कॉमन चले गया बाहर, बचा क्या वन अपॉन थ्री की डिग्री टू, यानी थ्री थ्री ज़ार नाइन प्लस सिक्स सी फाइव, तो फैक्टोरियल सिक्स को लिख सकते हैं सिक्स इंटू फैक्टोरियल फाइव और factorial five six minus five factorial one, तो ये कैंसिल बचा six. Two upon two upon three की डिग्री फाइव है, फोर बाहर निकल गया तो बचा क्या सिर्फ टू अपॉन थ्री, और यहाँ पर बचा वन अपॉन थ्री प्लस, यहाँ की बात करते हैं तो एन सी एन होता है वन, वन अपॉन थ्री की डिग्री जीरो वन, बचा क्या सिर्फ टू अपॉन थ्री की डिग्री टू, क्योंकि फोर बाहर निकल गया, ठीक। चलो अब देखें आप एक चीज़, यहाँ नाइन है, थ्री थ्री ज़ार नाइन, यहाँ पर भी नाइन आ जाएगा, और यहाँ पर टू अपॉन थ्री का स्क्वायर है तो यहाँ पर भी नाइन आ जाएगा, डिनोमिनेटर में आ गया नाइन, यहाँ बचा fifteen plus six to ज़ार twelve plus two to ज़ार फोर, तो ये हो जाएगा आपका fifteen plus twelve plus four thirty one. लीजिए ये आ गया आपका आंसर। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया कंप्लीट। अब हम देखेंगे next question. So next question है अपना question number ten. So question number ten में क्या बोला जा रहा है, how many times must a man toss a fair coin so that the probability of having at least one head is more than 90%। तो वर्ड टू वर्ड समझेंगे, दिक्कत नहीं होने वाली, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है how many times must a man toss a fair coin, यानी एक फेयर कॉइन है उसको कितने बार टॉस करना पड़ेगा जिससे कि एटलीस्ट वन हेड आने की जो Probability है वो मोर देन 90% रहे। मतलब कि यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स की वैल्यू नहीं है हमारे पास, ठीक है, इसलिए उसको हम सपोज करेंगे एन, ठीक है। तो, तो पूछा ही है ना how many times, यानी कितने बार कितने ट्रायल्स अपने को करने पड़ेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ट्रायल्स अपने कितने हो जाएँगे एन, अपन यहाँ पर सपोज करेंगे। तो let a man toss a fair coin n times, how many times, तो अपन ले रहे हैं एन टाइम्स, ठीक। ठीक, आगे बोला जा रहा है सो that the Probability, अब ये चीज अपने को दी है, अपने से पूछा है कि कितनी बार अपने को फेयर कॉइन को टॉस करना पड़ेगा, तो अपन ने ले लिया उसको एन टाइम्स, और अपने को गिवन है Probability of having at least one head, at least one head, लेकिन उसके पहले वो तो हम लिख लेंगे, लेकिन उसके पहले अपने को सक्सेस और फेलियर की Probability तो फाइंड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो जो दिया है वो तो ठीक है, क्योंकि ये चीज़ अपन पहले ही सीख चुके हैं कि जैसे ही अपने को एन पता चल जाए फिर अपने को स्मॉल पी और स्मॉल क्यू पता करना है ना। तो यहाँ पर सक्सेस इसको लेंगे आप, क्या बोला है, एटलीस्ट वन हेड, तो गेटिंग हेड जो है ये अपनी सक्सेस रहेगी, एटलीस्ट वन जो रहेगा ये अपनी एक्स की वैल्यू रहेगी, और एन तो अपन से पूछा ही है, ठीक है। तो हेड मिल जाता है तो वो सक्सेस है हमारी, तो Probability ऑफ सक्सेस, ठीक है। तो Probability ऑफ गेटिंग हेड, तो हमको पता है कि भाई जो हमारा कॉइन होता है उसमें हेड और टेल ही होता है, तो हेड आने की Probability हो जाएगी वन अपॉन टू, और Probability ऑफ फेलियर यानी क्यू ये भी हो जाएगा वन अपॉन टू, ठीक है। और Probability of x equal to x के लिए अपना फॉर्मूला क्या होता है, N C X, small P की डिग्री एक्स, स्मॉल क्यू की डिग्री एक्स। बात समझ में आ गई। चलो अब बढ़ते हैं अपन आगे। अपने को बोला गया है कि Probability of having at least one head, at least one head, कम से कम एक हेड, मतलब Probability ऑफ, अब ये अपने को गिवन है तो यहाँ लिखेंगे given that probability of at least one head, यानी कि कम से कम एक हेड आना चाहिए। और ये क्या बोला जा रहा है, is more than, is more than 90%, लेकिन ऑब्वियसली Probability है तो ये हो जाएगा 90 ओवर 100, ठीक। अब एक चीज आप समझिएगा यहाँ पर, क्योंकि हमारा ये जो नंबर ऑफ ट्रायल्स है वो एन है, यानी कॉइन को हम एन टाइम्स थ्रो कर रहे हैं, तो अगर इस कंडीशन की हम बात करें कि हमको एक हेड मिलने की अगर Probability की बात करें तो अपने को सक्सेस मिल सकती है, हो सकता है एक भी हेड ना मिले, यानी एक भी सक्सेस ना मिले, हो सकता है एक बार मिल जाए, दो बार मिल जाए, तीन बार मिल जाए, और कितनी सक्सेस हो सकती है एन, जितने ट्रायल्स उतनी सक्सेस ज्यादा से ज्यादा हो सकती है। तो इस बात को समझना जरूरी है, इसलिए पहले मैं आपको यहाँ समझा रही हूँ कि probability of x equal to zero plus probability of x equal to one plus probability of x equal to two and so on, ये कहाँ तक चलेगा, probability of x equal to N तक, क्योंकि यहाँ पर अपने ट्रायल्स एन है और ये पूरी Probability अपनी क्या होती है, वन, ठीक है। वही हो सकता है कि हमको एक भी सक्सेस ना मिले, हमको जीरो सक्सेस मिले, या मतलब और मतलब प्लस, हो सकता है एक सक्सेस मिले, हो सकता है दो मिले, तीन मिले एंड सो ऑन, कहाँ तक। यहाँ पर आपने देखा होगा जितने हमारे ट्रायल्स होते हैं उतना ही टोटल हम करते हैं, तो जीरो से स्टार्ट करके हम एन तक ले गए। अगर इसको आप लिखेंगे तो इसको आप क्या लिखेंगे, probability of x equal to one, क्योंकि वन और वन से ज्यादा, ठीक है, सबसे छोटा वन ही, तो वन two three and so on n. बात समझ में आई? इसके अकॉर्डिंग कहाँ सबसे कम वन, एटलीस्ट वन है, तो one two three and so on कहाँ तक, एन तक, क्योंकि ट्रायल्स अपने हैं एन, ठीक। लेकिन अगर टोटल Probability की बात करें तो टोटल Probability हमको जीरो सक्सेस मिल सकती है, वन मिल सकती है, और कितनी मिल सकती है, एन तक टोटल अपने एन ट्रायल है तो एन सक्सेस मिल सकती है, इक्वल टू क्या हो जाएगा वन। अब अगर इस कंडीशन की बात करें तो यहाँ पर वन से लेके एन तक सब कुछ है, ये जो वन है वन से लेके एन तक ये सारा सब कुछ है। अगर इसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी हो तो ये जो x इक्वल टू जीरो है इसको हम इस तरफ ले जाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, probability of x equal to one, probability of x equal to two plus and so on, probability of x equal to n equal to हो जाएगा one minus probability of x equal to zero. बात समझ में आ रही है? तो ये जो पूरा का पूरा है इसको हम लिख सकते हैं one minus probability of x equal to zero is greater than, अब ये जीरो से जीरो हो गया कैंसिल, तो ये आ जाएगा नाइन ओवर टेन। तो I hope आप बात समझ पाए होंगे। तो हालांकि ये जो चीज़ है ना, ये हमने इस तरह के कई सारे क्वेश्चन में की है कि ये जो इतनी सारी वैल्यूज हैं इनके बजाय हम क्या करते हैं, टोटल Probability में से जो इसमें नहीं है उसको माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो वही हमने किया, इसको मैं हटा देती हूँ। तो ये तो हमने यहाँ पर रफ वर्क किया था जिससे कि ये जो चीज़ है ये मैं आपको समझा सकूँ। इसको हम कहाँ तक लिखेंगे, ऑब्वियसली एन तक, क्योंकि एन ट्रायल्स हैं, और वन में से एक्स इक्वल टू जीरो को माइनस कर देंगे क्योंकि इसमें वही नहीं है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर फॉर्मूला लगा देंगे। देखो ये हो जाएगा आपका one minus x equal to zero के लिए ये फॉर्मूला लग जाएगा ना, तो एन तो अपना एन ही है, एन सी जीरो, क्योंकि एक्स इक्वल टू क्या है जीरो, स्मॉल पी है हाफ, स्मॉल क्यू भी हाफ है। एक मिनट, ये फॉर्मूला अपना एन माइनस एक्स, हाफ की डिग्री जीरो और हाफ की डिग्री अपनी एन माइनस जीरो एन और is greater than nine upon ten. बात समझ में आ गई होगी। यहाँ पर अपन ने ये वाला फॉर्मूला लगा दिया, एन अपना एन है, एन सी जीरो, पी की वैल्यू हाफ, हाफ की डिग्री जीरो और क्यू हाफ की डिग्री एन माइनस जीरो यानी एन। इसको सॉल्व करेंगे तो एन सी जीरो वन होता है, हाफ की डिग्री जीरो वन, बचा सिर्फ ये, तो वन माइनस हाफ की degree n greater than nine upon ten. बात समझ में आ गई। अब अपन क्या करते हैं, इसको इस तरफ ले आते हैं, इसको इस तरफ ले आते हैं, तो ये हो जाएगा one minus nine upon ten is greater than half की डिग्री एन। ठीक है, इसको सॉल्व कर लेंगे। टेन वन ज़ा ten, ten minus nine, one upon ten is greater than, ये हो जाएगा वन अपॉन टू की डिग्री एन, क्योंकि वन की डिग्री एन लगा लो, वन तो वन ही रहना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या होगा कि भाई अगर इनको उलटते हैं तो इसका जो साइन है ये भी उलट जाएगा। कहने का मतलब क्या हुआ, देखो टू की degree n is greater than ten, बात समझ में आई। टू की degree n greater than ten कैसे हुआ, यहाँ पर थोड़ा सा रफली समझाती हूँ मैं आपको। ये one upon ten is greater than one upon two की डिग्री एन है, तो ये हो जाएगा ten is less than two की डिग्री एन। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो यहाँ पर मैंने वही लिखा है, देखो टू की degree n is greater than ten. ठीक, अब यहाँ पर मेन अपने को एन की वैल्यू फाइंड करना है, तो एन की वैल्यू क्या हो सकती है, तो इसको अपन यहाँ सॉल्व करते हैं। तो ध्यान दें, थोड़ा सा रफली बता रही हूँ। टू की डिग्री अपन क्या रखें जिससे कि ये टेन से बड़ा रहे, तो आपको ये चीज़ पता है कि अगर एन की एन की जगह पे हम वन लेंगे तो ये टेन से बड़ा नहीं होगा। ठीक है, अगर टू की डिग्री हम टू लेते हैं, मतलब ये क्या हो जाएगा फोर, तो ये क्या दस से बड़ा होगा, टेन से नहीं होगा, तो ये टू भी नहीं है, वन भी नहीं है। चलो टू की डिग्री थ्री रखते हैं तो टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार eight is greater than ten, तो क्या थ्री रहेगी वैल्यू, नहीं रहेगी। ठीक है, अपने को तो पता ही है ना कि भाई टेन से बड़ा एट थोड़ी है। अब टू की डिग्री हम फोर रखते हैं, ठीक है, तो टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, एट टू ज़ार sixteen is greater than ten, तो बिल्कुल फोर हो सकता है। ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर अपन लिखेंगे जो अपना एन है, यहाँ से एन क्या हो जाएगा, ये फोर भी हो सकता है और फोर से बड़ा भी हो सकता है, तो फोर भी हो सकता है और फोर से बड़ा भी हो सकता है। लीजिए, तो ये आ गया आपका आंसर। तो यहाँ पर ये जो रिजल्ट आया है इसमें आप वैल्यू रख के देख लीजिए, आपने वन रखा टेन से बड़ा नहीं था, टू रखा तो फोर आया, ये भी टेन से बड़ा नहीं था, टू की डिग्री थ्री रखा ये एट आया, ये भी टेन से बड़ा नहीं था, लेकिन फोर रखा तो सिक्सटीन आया जो कि टेन से बड़ा है। मतलब अगर टू की डिग्री फोर और फोर से ज़्यादा आप कुछ भी रखते हैं तो आपको यहाँ पर ये टेन से बड़ा ही मिलेगा। तो ये आ गया आपका आंसर। ओके, क्लियर। तो अगर ये लिखना है तो लिख सकते हैं, नहीं लिखना है तो कोई ज़रूरत नहीं है, ये तो मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए बताया। ठीक है, तो इसको नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में हम बस इतना ही करेंगे। आज की क्लास में हमने हमारी जो थर्टीन चैप्टर की Miscellaneous Exercise है इसके आगे के और पांच क्वेश्चन किए हैं। पिछली क्लास में वन टू फाइव किए, आज की क्लास में सिक्स टू टेन किए। और I hope कि ये जो क्वेश्चन है ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करना है, लाइक करना नहीं भूलना है।
ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।